हेलो, दिस इस कवीता बक्तियानी, जे मातादी, आज हम बनाएंगे सिंधी स्पेशल बेसन की टिक्की इन ग्रेवी, सिंधी बेसन जी टिक्की, इसे सिंधी में ऐसे बोलते हैं, और इस टिक्की को बनाने के लिए दो तीन तरीके हैं, आज मैं आपके साथ एक शेयर कर रही यह बहुत ही यम्मी बनती है, एक बार आप ट्राइ कीजे, क्योंकि यह सिंधी की स्पेशल दिश है, जो हम लंच में बनाते हैं, और इसे बनाने के लिए जादा मैनत की नहीं जरूरत है, पर ध्यान से देखिए, जैसे मैंने बनाया है, मैरा इजी वे है, और बनाईए जर लिए टोमेटो, लसन, अद्रक, मिर्ची, धनिया, आलू, नमक, हल्दी, मिर्ची, धनिया पाउडर, अभी हमने बेसन वाले मिश्रन को सबको मिक्स कर देना है, उसमें थोड़ा सा अनार दाना भी डाल देना है, अनार दाने का चूरा, इसे सबको अच्छे से मिक्स कर देन है सब डालके और उसे उसके बाद उसमें हलका सा पानी डालके उसका एक आटे के जैसा बना लेना है और छोटी-छोटे उसकी टिक्की के जैसी बना लेनी है और रेडी रखनी है फिर पानी गरम करने रख देना है और पानी बॉयल होने के बाद उसमें ये टिक्की डालनी है क तोमेटो अद्रक मिरची धन्या इसको पीस लेना है, और थोड़ी लसन हम ने अलग से कूट लेनी है, फिर एक पैन में तेल डाल के वो लसन डाल Jahragn के उसे थोड़ा सा सौथे करना है उसके बाद हमने वो टमेटो जो मिक्सर में पीसा है तमेटो वाले साब चीजे वो उसमें डाल के उसे थोड़ा सा अच्छे से बुन लेना है थोड़ा बुनने के बाद उसमें वो सब ड्राइ मसाले एड़ कर देने हैं फिर अच्छे से थोड़ा बुनना है करीबन 2-3 मिनिट तक गुनते रहे और उसके बाद उसमें हमने वो टिकी जो बॉइल की है पानी के साथ ही उसमें डालनी है और आलू काटके धोके वो डाल देने हैं और इसे 5-7 मिनिट तक पकने देना है देखना है जब तक आपका आलू पक जा है तब तक उसे थोड़ा सा पकने देना है और उसके बाद हमने इसे सब्ड़ जो राई का चौंक लगाया है उसकी बड़ी प्यारी खुश्बू आती है इसलिए उसे ढखके रखना है और दो मिन के बाद उसे खोलना है और यह हमारी टिकी तयार हो गई यह बहुत ही यम्मी बनती है जो बैसन की टिकी है तो बनाइए खाईए इंजोई कीजिए और मेरी नेक्स डिश का इंतिजार कीजिए बहुत ही यम्मी डिशिस आगे-आगे आपको मैं बताती जाओंगी तो कीप प